हलो प्रेंडmeye功ुशन अंदर होता है और सिंक का नीचे भी ब्लग हो जाता है जो कि शुण में से पानी छोड़े तो बाहर आ एक तौिलेट ब्लोकेज बाथ रूम में फ्लोर का चलम का विल की सा ब्लग हो जाता है तो उसका पानी पास ने होता करना है जो किnity the nurse cleaner होता है क्या तो काम नहीं करेगा क्योंकि वर आफ कमेट करो करेंक वर लेकिन जो इन्स्रक्षण इसमें दिया गया है तो यह यह से काम करेगा चलिए मैं देखाता हूं इसको क्या है वो कैसे इसको पर्चेस करना कहां से पर्चेस करना है और उसको कैसे यूज करना है अगर हमारे चनल में नए हो चनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा के आल पर कर दिजिए ताकि जो भी वीडियो में इसको का जो क्लिनिंग करने के लिए अगर से सिंक में बहुत हो तो सिंक में आल सकते हो ट्रेनिज में बीडाल सकते हो ड्रेने चोलेट में भी डाल सकता है और है चिरिफ 25 रूपीस है पर जैसी पर जो घर में अगर लगे रखें तो कहीं कि कुला के तो उसमें क्लियर हो जाएगा अगर ज्यादा कुछ ब्लॉग है तो उसमें क्या करना है थोड़ा सा गरम पणी डालना पड़ेगा चलिए मैं इसको कैसे यूज करते हैं इसका प्रपर टिक में आपको इस वीडियो में बताता हूं प्रेंस अभी देखिए यह अलड़ी हड़ोर सब में से ले लिए हैं इसका नाम देखिए दी क्लॉंग का जो यह पाउच है यह पाउच 25 रुपीस जो है इसका प्राइस है यहां पर लिखा हूँ है 25 रुपीस है और यह आपको यह 40 ग्राम का है प्रेंस इसमें क्या है इसमें कैसे यूज करना है अलड़ी इसमें जो है इंस्ट्रक्शन दिया गया है किस तरह से यूज करना है इसको जब भी आपको देखिए जब राशन का दुकान में भी यह मिल जाएगा कोई भी प्लॉंबिंग हाडवेर शॉप में यह मिल जाएगा फ्रेंस यह क्या है 25 रुप्या है जिस तरह आप राशन खरीत हो इसको क्या है घर पे दो चार पैकेट है आता पांस पैकेट रखना है कभी भी कीचन सिंग ब्लॉक हो गया तो फ्रेंस क्या करना है इसमें याल या तो हाथ से भी फाड़ सकते हो गटकर को सिंग्यों का यहां पर होल हे वीच हो बीच इसको डालने के रख üzह स होड़ने के देख इसे पाने बिदुदे चोड़ेर जह कि इसलिए तभी यापको पैंई दोबारा पानी डाल दिया तो यह कुछ काम नहीं करेगा इसको सिंख में डालके थोड़ी द्रव इसमें दिया गया है 30 मिनिट्स जो है छोड़ना पड़ेगा इसको फ्रेंस इसको क्या है और दूसरा चीज इसका अच्छा काम करें कैसे तो फ्रेंस इसके लिए इसमें भी रिखा हुआ है होट वाटर गरम पानी थोड़ा सा अगर आप इसका उपर डाल देंगे तो और इजी से काम करेंगा अच्छा काम करेंगा नहीं तो अगर मालेजिए देखे जो टॉयलेट में फूल रहता है पानी तो आधा रहेगा तो उसमें क्या करना है थोड़ा कट करक सबी अंदर डाल देना है और डाल देनेक के बाद फिर क्या है हूआ तो कमसकम दो-तिन लिटर जो पानी को गरण करके उसका अपर भी डाल दो ताकि यह आधा गंटे का फिर आदा गंटे तक छोड़ दो उसके बाद जब धिरे-दरे आपको देखो पानी भरा रहेगा धिरे-दरे खाली होना सुरू हो जाएगा और साफ हो जाएगा और फ्रेंट्स जो बात्रूम का जो फ्लोर है फ्लोर का जाली का पास जहां पर नान दोने का पानी जो बात्रूम फ्लोर में जो जाता है तो इस क्या कुछ च bookstore वाथ्रू में ज्यादा तरफ क्या होता है बाल जाता है बाल को गुच्छा आकर ब्लॉक हो जाता क् Kollegen और वनेगे आदा गंट घ्र को तो यह बाल के पीगला देगा सब्सक्राइब क्याया जाके पुरा जाम हो हो गया तब तो फिर आपको प्लंबर की जरूरत है नहीं तो यह आपको जैसे फास्टर जैसा काम करता है छोड़ा-मड़ा जो ब्लॉक है यह सब फ्रेंस इसी तरह का जब भी कुछ ब्लॉक होता है तो आप इजी से लेके उसको आप लाके घर पे रख सकते हो अगर ब्लॉक हो गया तो लाके डाल सकते हो इसके लिए प्लंबर को बोलाने की जरूरत है आप खुद अपना घर में कर सकते हो इससे कुछ ज्यादा हुआ हुआ गया या तो कुछ ज्यादा हाड ब्लॉक होगा तो तो फ्रेंस उस टाइमें क्या है इसी में क्लियर होगा लेकिन उसका टेक्निक क्या है उसको छोड़ के थोड़ा पॉंप करना पड़ेगा मैंने इससे पहले वी एक वीडियो अपलोड किया था जो टॉरेट का अंतर कैसे क्या है घरे लिए उपाया है वह भी मैंने सरद सीपी टेक्निकल मेंने सरद प्लम्बिंग ब्लॉग में मैं मैंने इसको अपलोड के आओं उसमें वीचाहे आप देख सकते हो किस तरह से वाक्यूम करते हैं इसलिए इसका भी वीडियो मैंने अल़ी बना हुआ है लेकिन जो सव्यूजार से लखे डाल इस अधर तो दिए हुजा तो यह कुश्यूच ओलट ने काया हिए फूंगे काम करेता है क्यूंगि उसमें पहले सी पानी थे ईएश को आपको दाल देना है और तो अब्रिया आपको यह कैसे यूज करना है आपको अच्छा से पता लग गया होगा अगर फैंसे करें वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक तो फैंसे के जरूर करना आज के लिए इतने हैं मिलते हैं नेक्स्ट टोपिक नेक्स्ट वीडियो लेके